नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों, इनको तो आप जानते ही होंगे, ये लेट मिस्टर rakesh jhunjhunwala जी हैं। ये इंडियन शेयर मार्केट में बिग बुल के नाम से जाने जाते थे, अभी भी जाने जाएंगे। इनकी लर्निंग्स, भले ही ये इस दुनिया में नहीं है, लेकिन इनकी लर्निंग्स जो हैं हमेशा हम लोगों के पास रहेंगी, इनके ऊपर जो है फोकस करने के लिए। और इनकी लर्निंग्स के ऊपर अगर हम लोग जाते हैं तो बहुत अच्छा पैसा यहाँ पे कमा सकते हैं, बहुत बड़ा पैसा बना सकते हैं। इनकी एक लर्निंग है, always go against the tide, buy when others are selling and sell when others are buying. अब ये चीज़ आप कहेंगे हमें पता है। जी हाँ दोस्तों, बहुत कॉमन कोटेशन है शेयर मार्केट की, बहुत ही कॉमन लर्निंग है, सब कहेंगे हमें तो पता है, क्या यही चीज़ आप लोग हमें बार-बार बता रहे हैं। लेकिन आपको अगर पता है तो क्या आप इस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं? और अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो ज़रूर आप शेयर मार्केट के अंदर पैसा बना रहे होंगे, ये मैं गारंटी से कह सकता हूँ और लिख के दे सकता हूँ। लेकिन अगर आप ये चीज़ फॉलो नहीं कर रहे हैं तो इस चीज़ को जानने का फ़ायदा ही क्या है? आप उस चीज़ को जानते तो हैं लेकिन फॉलो नहीं कर रहे। इसलिए फिर से मैं इस चीज़ पे एम्फेसाइज कर रहा हूँ। अभी रिसेंट जो करेक्शन हो रहा है शेयर मार्केट के अंदर, सब लोग बेच रहे हैं शेयर। जी हाँ दोस्तों, सब लोग शेयर को बेच रहे हैं। मैं आपको कहता हूँ कि आप शेयर्स को बाय कीजिए, अच्छे शेयर्स को बाय कीजिए लंबे समय के लिए। जी हाँ, आप बहुत बड़ा पैसा बनाएंगे। बड़े शेयर्स जैसे TCS, Infosys, Reliance Industries Limited, यहाँ पे चले जाइए आप डाबर इंडिया के अंदर बड़ी-बड़ी जो कंपनियां हैं बिना देखे, जैसे कि हैवल्स इंडिया है, यहाँ पे हिंदुस्तान यूनिलीवर है, ऐसी ऐसी कंपनियां हैं जिनके की फंडामेंटल्स को देखने की ज़रूरत ही नहीं है। उनमें आंख बंद करके भी आप Investment करेंगे तो आपके पैसे ज़रूर ग्रो होंगे। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों तीन अदर स्टॉक आप लोगों को बता रहे हैं जो कि बड़े स्टॉक से थोड़ा सा हटके हैं, सस्ते ये शेयर मिल रहे हैं और लंबे टाइम में आप लोगों के लिए वेल्थ जनरेट कर सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ ज़रूर कहूँगा आप लोगों से कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कंजूसी मत कीजिए, क्योंकि कई बार होता यह है कि आप वीडियो देखते चले जाते हैं और लाइक करना भूल जाते हैं। साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो जल्दी से जाके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जो पहली कंपनी है दोस्तों, ये पाइपलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर के मेनली बिजनेस में काम कर रही है। जो ऑयल एंड गैस की पाइपलाइंस होती हैं, क्रॉस कंट्री प्रोजेक्ट ये कंपनी जो है लेती है और पाइपलाइंस को जो है बिछाती है। साथ ही साथ उनका ऑपरेशन करना, मेंटेनेंस करना इस कंपनी का दूसरा वर्टिकल है। यानी कि मेनली दो वर्टिकल्स पे ये कंपनी काम कर रही है। नंबर वन, गैस एंड ऑयल की पाइपलाइंस की जो है उनको बिछाना और दूसरा उनकी मेंटेनेंस करना, उनका ऑपरेशन करना, साथ ही साथ कुछ उनका मॉडर्नाइजेशन है या शेड्यूल शटडाउन है, ये सारे के उनकी ओवरहॉलिंग करना, ये सारे के सारे काम जो है ये छोटी सी कंपनी कर रही है। इसके कुछ टर्मिनल्स आप लोग देख सकते हैं, पिक्चर से आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि कौन से बिजनेस में ये कंपनी काम कर रही है। एक सीएनजी का स्टेशन है, इनकी भी जो है इंफ्रा, मतलब ये मान लीजिए इस तरह के इंफ्रा का निर्माण जो है ये कंपनी करती है। कंपनी जो है दोस्तों बहुत ही छोटी है, मात्र सात सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। बड़ी कंपनियों के बारे में तो आपको क्या बताऊं, जैसे कि वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैंने बताया, उनके फंडामेंटल्स देखने की ज़रूरत नहीं, उनके बिजनेस इतने बड़े हैं कि वो ग्रो करेंगे, भले ही स्लो पेस पे ग्रो करेंगे लेकिन करेंगे, और आप उनमें पैसा लगाएंगे तो पैसा बनाएंगे। लेकिन आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए छोटे स्टॉक्स बताने का है। करंट प्राइस जो है दो सौ रुपये के करीब चल रहा है। डिविडेंड यील्ड 0.62 परसेंटेज की बात करते हैं, आर ओ सी पैंतीस प्रतिशत का और रिटर्न ऑन इक्विटी 26 परसेंटेज का। डेट कंपनी के अंदर बिल्कुल भी नहीं है, जीरो डेट वाली ये कंपनी है और मैं कहूँगा बहुत ही बढ़िया इसके फंडामेंटल्स हैं। रिजर्व्स एक सौ निन्यानवे करोड़ रुपए, प्रॉफिट ग्रोथ अगर देखी जाए 34 परसेंटेज की और सेल्स ग्रोथ 31 परसेंटेज की, और प्रमोटर की होल्डिंग भी अच्छी खासी है 74 परसेंटेज के आसपास की। अगर बात करते हैं इस कंपनी के पिछले तीन सालों के रिटर्न्स की तो 211 प्रतिशत का तीन सालों का रिटर्न्स है। और बात करते हैं इस कंपनी के नेट सेल्स जो कि 2021 के मुकाबले 2022 में अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई है, दो सौ सत्तावन करोड़ रुपए। और प्रॉफिट की बात भी की जाए तो प्रॉफिट ने भी अच्छी ग्रोथ दिखाई है 46 करोड़ रुपीस की। तो कंपनी जो है साल दर साल अच्छा काम कर रही है, छोटी कंपनी है और इंफ्रास्ट्रक्चर के बिजनेस में कंपनी जो है काम करती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न कंपनी का जो है आ, कुछ खास है नहीं। प्रमोटर के पास 74 परसेंटेज, पब्लिक के पास 25 परसेंटेज और F I I zero point three two percentage. Company का नाम है लिखिता इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। दो सौ रुपये के करीब जो है शेयर ट्रेड कर रहा है। एक सौ चौरानवे प्रतिशत के रिटर्न्स दिए इसने पिछले दो सालों के दौरान। अगर आप कोई स्मॉल कैप कंपनियां, छोटी कंपनियां ढूंढ रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, तो इन कंपनियों को टॉप प्रायोरिटी आप लोग दे सकते हैं। हज़ार दो हज़ार रुपये से यहाँ पे Investment की शुरुआत की जा सकती है और लंबे समय में करोड़ों रुपए ये कंपनियां बना सकती हैं आपके लिए। अब ये तो रही पहली कंपनी। दूसरी जो कंपनी दोस्तों पेपर की मैन्युफैक्चरिंग करती है या पेपर की प्रोडक्शन करती है। पहले भी हमने आपको कई बार ये कंपनी बताई है, अब फिर से आप लोगों को यहाँ पे बताना चाह रहे हैं। पेपर के बिजनेस में कंपनी ने अपनी अच्छी खासी पोजीशन जो है बना रखी है। रिटर्न्स के मामले में भी देखा जाए तो एक साल के दौरान 83 परसेंटेज, तीन सालों में 62 परसेंटेज और पाँच साल में 52 परसेंटेज के रिटर्न्स दिए हैं। अगर बात करते हैं यहाँ पे कंपनी की फेस वैल्यू की, तो दो रुपये की फेस वैल्यू है और मार्केट कैपिटलाइजेशन एक हज़ार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ रुपए का, यानी कि अगेन स्मॉल कैप कंपनियां हैं, छोटी कंपनियां हैं जहां पे कि ग्रोथ के चांसेस हैं फ्यूचर में। लेकिन आप लोगों को हमेशा ड्यू डिलीजेंस रखनी चाहिए स्मॉल कैप कंपनी और माइक्रो कैप कंपनियों के अंदर, क्योंकि वहाँ पे कुछ ऐसे लूप होल होते हैं जो हमें दिखते नहीं हैं और नुकसान के चांसेस बढ़ जाते हैं। साथ ही साथ अगर यहाँ पे कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी देखा जाए साढ़े आठ प्रतिशत, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड साढ़े ग्यारह प्रतिशत का। अगर बात करते हैं हम कंपनी के अंदर प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की, तो कंपनी अच्छा काम कर रही है। कंपनी की नेट सेल्स 2022 में 1355 करोड़ रुपए और नेट प्रॉफिट 102 करोड़ रुपए का रहा। कंपनी के पिछले पाँच सालों का आरओई और आरओसी आप लोग अगर चेक करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं तो कमेंट में लिखें कि आप कौन-कौन सी वेबसाइट पे ये चेक कर सकते हैं। आप लोगों को बताया जाएगा, वहाँ पे वेबसाइट्स के नाम दिए जाएंगे और आप लोग जो है जाके वहाँ पे सर्च कर सकते हैं और ख़ुद अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे प्रमोटर के पास अगर देखा जाए तो 42 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है, पब्लिक के पास 30 percentage, F I I twelve percentage and D I I fourteen percentage से ज़्यादा। अब सोचिए आप लोग, ये छोटी सी कंपनी है, इस छोटी सी कंपनी के अंदर एफ आई आई और डी आई आई ने अच्छी खासी शेयर होल्डिंग बना रखी है 26 परसेंटेज से ज़्यादा की। 26 परसेंटेज कोई छोटा मोटा शेयर होल्डिंग नहीं होता, बहुत बड़ी शेयर होल्डिंग यहाँ पे एफ आई आई और डी I आई ने उठा रखी है। कंपनी का नाम बताने से पहले अगर अभी तक आपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है या अपना डीमैट अकाउंट स्विच करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है UPSTOX का लिंक। यहाँ पे अकाउंट मेंटेनेंस जो है जीरो लगते हैं और ट्रेडिंग के लिए ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर चार्ज किया जाता है। साथ ही साथ अगर आप एक ऐसा डीमैट अकाउंट चाहते हैं जहाँ पे कि फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन हो जाए, आप सीखना चाहते हैं, बिगनर हैं, लर्नर हैं, तो फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए Angel One, Angel One का लिंक दिया गया है। और साथ ही साथ Angel One के अंदर डिलीवरी के लिए कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। और अगर आप चाहते हैं एक ऐसा प्लेटफॉर्म कि जहां पे जाके आप सभी जगह इन्वेस्ट कर पाएँ, तो आपको जो है नंबर वन ब्रोकर जो है इंडिया का लगभग नंबर वन ही है Zerodha, इसका भी लिंक दिया गया है। तीनों के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं और कमेंट में भी पिंड किए गए हैं। तो कंपनी का नाम है Seshasayee paper and boards limited. Company ने लंबे समय में अच्छे रिटर्न्स बनाए हैं, पाँच हज़ार छः सौ सैंतीस प्रतिशत के, यानी कि 56 टाइम्स कर दिया है अपने शेयर होल्डर के पैसों को। छोटी कंपनी है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो बहुत ही चीप है, मैं कहता हूँ बहुत ही अच्छे वैल्यूएशन पे ये कंपनी जो है मिल रही है। शेषासाई पेपर जो है पिछले एक साल के दौरान 74 परसेंटेज के रिटर्न्स बनाए हैं। अब थर्ड स्टॉक आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ यहाँ पे, ये कंपनी जो है मेनली माइनिंग के फील्ड में भी काम कर रही है, पावर के फील्ड में भी कंपनी काम कर रही है। तो फेरो एंड सिलिको मैंगनीज़ का प्रोडक्शन करना, पिग आयरन का प्रोडक्शन करना, साथ ही साथ डोलोमाइट का प्रोडक्शन करना, और जो कि मैंने कहा पावर के सेक्टर में भी कंपनी काम कर रही है, यानी कि पावर की जनरेशन भी कंपनी करती है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन मेनली आप मान लीजिए। और साथ ही साथ फ्लाई ऐश ब्रिक्स जो होती हैं इनकी भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी करती है, जो कि आज की डेट में जो फ्लाई ऐश ब्रिक्स हैं बहुत ही जगह यूज़ होने लग गई है। जो रेड क्ले ब्रिक्स होती थी उनके ऊपर ये एक इको फ्रेंडली टाइप की मानी जा रही हैं और सब्सटीट्यूट मानी जा रही हैं जो रेड क्ले ब्रिक्स जो कि ट्रेडिशनली हम सब लोग इस्तेमाल करते रहते हैं और सभी के घरों में इस्तेमाल में आती हैं। तो अब जो है नई टेक्नोलॉजी के साथ फ्लाई ऐश ब्रिक्स जो है बन रही हैं। तो ये कंपनी जो है तीन वर्टिकल के अंदर मेनली काम कर रही है। कंपनी के रिटर्न्स देखेंगे बहुत ही अच्छे हैं और अट्रैक्टिव हमें लगे और इसीलिए हमने ये शेयर आप लोगों को बताना चाहा। तीन साल के दौरान 544 प्रतिशत और पाँच सालों के दौरान 304 प्रतिशत के रिटर्न्स बनाए। अगर बात करते हैं हम कंपनी के अंदर इसके मार्केट कैप की, तो चार हज़ार चार सौ उनपचास करोड़ रुपए का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है और प्राइस टू अर्निंग रेशियो बहुत ही सस्ता है, बहुत ही चीप 3.65 का। डिविडेंड यील्ड भी अच्छी खासी है 2.85 परसेंटेज की, R O E fifty two percentage, return on capital employed fifty six percentage का। तो इस तरह के आंकड़े अगर आपको छोटे शेयर्स के अंदर मिले, और वो भी ये शेयर मैं बताऊंगा आपको 52 वीक के लो के करीब ट्रेड कर रहा है। उससे पहले इसका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और यहाँ पे देखेंगे बहुत ही ज़बरदस्त ग्रोथ दिखाई है कंपनी ने अपने रेवेन्यू में, और नेट प्रॉफिट भी कंपनी का इंक्रीज़ होता चला गया है। नेट सेल्स 5,399 करोड़ रुपए की रही 2022 में और नेट प्रॉफिट 1,416 करोड़ रुपए का। अगेन शेयर होल्डिंग पैटर्न खास है यहाँ पे, प्रमोटर के पास 67 परसेंटेज, पब्लिक के पास 29 percentage, F I I two point five three percentage और D I I zero point four eight percentage. Again F I I ने और डी I I ने भी यहाँ पे शेयर होल्डिंग बनाई है इस छोटी सी कंपनी के अंदर, और कंपनी का नाम है Godavari power and Ispat limited. 420 प्रतिशत के रिटर्न्स लॉन्ग टर्म में बनाए हैं, लेकिन अपने ऑल टाइम हाई से अच्छा खासा करेक्शन यहाँ पे हो चुका है। बहुत लो प्राइस पे ये शेयर मिल रहा है। अपने लो से अपने हाई तक 1777 प्रतिशत के रिटर्न्स भी कंपनी ने जनरेट किए हैं और अभी अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 33 परसेंटेज के डिस्काउंट पे ये शेयर मिल रहा है। इसीलिए मैं आपको कह रहा था कंपनियां जो हैं बहुत सस्ते प्राइस पे मिल रही हैं और आपको जब लोग सेल कर रहे हों आपको बाय करना चाहिए, हमें बाय करना चाहिए, तभी जाके शेयर मार्केट में हम लोग जो हैं पैसा बना पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।